आज एक अधुद्र शहे मेरी जहां तक नजर जा रही है भगवे जंडे लहरा रहे हैं तिरंगा फैरा रहा है मंच पर भी और सामने भी दिल्ली के प्रमुख लोग ऐसे लोग जो बड़े संत है जो डिप्लोमेट्स थे जो सेना के बड़े अधिकारी थे जिनकी वकालत में धाक है चार्टड एकाउंटेंट्स हैं डॉक्टर्स हैं व्यापारियें समाज के सब खेत्रों के सब समाजों के प्रमुख हैं उन सब ने मिलकर फैसला किया कि हम पैदल चलेंगे मंडी हाउस से यहां तक पैदल चलेंगे एक संकल्प बताने के लिए देश का एक साबू एक संकल्प इस यात्रा का और मुझे बताया गया है कि जब हम लोग यहां पहुंच चुकें इस मार्च का एक सिरा अभी मंडी हाउस से चला भी नहीं है इतना बड़ा मार्च भारत के सब विरोधियों के सीने पर यह अंकित करने के लिए कि भारत की जंता ना डरती है ना घबराती है हमें एक संकल्प लेगने आये हैं भारत की अखंडता का भारत की एकात्मता का और भाईचारे का इस सदी में भारत को कोई दबा नहीं सकता विभाजित नहीं कर सकता और डरा नहीं सकता मैं पिछले छे-ाठ महिने की कुछ घटनाओं का आपके सामने चिकर करना चाहता हूँ जिस समय राम जन्व भूमी का फैसला आया था मुझे पत्रकारों ने पूछा काशी में क्या होगा मतुरा में क्या होगा मैंने कहा कि मंदिर पूरा हो जाए उसके बाद काशी का विचार करेंगे पर यह सब चीजें हमारे कहने से नहीं हो रही थी भगवान की इच्छा कुछ और थी काशी के बारे वे कोर्ट ने कहा सर्वे करो उस सर्वे के आदेश से सब गवराट हो गई इंतजामिया कमेटी के लोग भागे भागे हाई कोर्ट गए हाई कोर्ट ने अपील ठुकरा दी वो सुप्रीम कोर्ट गए सुप्रीम कोर्ट ने सर्वे नहीं रोका अपने अपने वीडियो कैमरा और बाकी कैमराज लेके दोनों पक्षों की उपस्चिती में ज्यानवापी मस्चित इसको कहते हैं उसका सर्वे शुरू हो गया मर्बे के अंदर से हिंदू चिन्न मिले बेस्मेंट के खंबों वे हिंदू देवी देवताओं के चित्र मिले और उसके बाद में वहाँ आए जहां वजू करते थे वजू का मतलब है हाथ दोते थे पैर दोते थे पुल्ला करते थे और ये साड़े चार सो साल से चल रहा था पानी भरा हुआ था मचली तेर रही थी बहुत रोपने की कोशिश की पर कोट के लोग नहीं माने वो पानी वहाँ से निकाला मचली निकाली और भगवान शंकर का लिंग महाँ प्रकट हो गया साड़े आठ फुट का व्या से पत्थर का बड़ा शिवलिंग प्रकट हो गया सारे देश ने टीवी पर देखा जिनके मन में शक था वो दूर हो गया यह शिवलिंग आज है यह शिवलिंग 1947 में भी था 51 का कानून लागू नहीं होगा यह मस्जिद नहीं है यह हिस्सा हमारा मंदिर है और जैसे आयोग्ध्या प्राप्त हुआ है कोट में मुकदमा लड़ेंगे मुकदमा जीतेंगे और अपने जीवन में अपनी आखों से जहां काशी विश्वनात का पुराना मंदिर था उस जगा पर जाकरके उस शिवलिंग का अभिशेक करेंगे हम सब करेंगे अपने जीवन में करेंगे जिस दिन जिस दिन शिवजी वहां प्रकट हुए उसी दिन मतुरा में डिस्टिक जज की कोट ने कहा कि मतुरा का मुकदमा जो सिविल जज ने खारिज कर दिया था वो आगे चलेगा सुप्रीम कोट ने भी कहा कि इस बात की जाच हो सकती है कि उस इस्थान का करेक्टर क्या है मैंने मतुरा के मुकदमे की सारी फाइले देखी है भाईयों और बेनों हम अच्छे समय में पैदा हुए पांच सो साल की लडाई के बाद आपके हमारे जीवन में ये सो भाग के आया कि दो हजार चौबिस में ही आयोध्या जाएंगे राम जी के जन्मिस्थान पर विराजमान अपने गर्ब ग्रह में राम लडा के दर्शन करेंगे और आने वाले दर्श पंद्रा वर्शों में मतुरा और काशी के अंदर भी भगवान के मूल इस्थान वहां के भवे मंदिर जो कंस का कारागार था जहां आधी रात को भगवान पकट हुए थे वहां पर भगवान कृष्ण के और जो पुराना इस्थान शिवजी का था वहां शिवजी के दर्शन होंगे मेरे से पूछा गया क्या मतुरा और काशी आपके एजेंडे पर हैं मैंने जबाब दिया केवल हमारे एजेंडे पर नहीं पूरे हिंदू समाज के एजेंडे पर काशी मतुरा है रहेगा और प्राप्त करेंगे कुछ लोगों को परशानी होने लगी उनको लगा विशे बतला जाए बटकाया जाए किसी एक डिबेट में एक बहन ने कुछ कह दिया पूरी दुनिया में शोर मचाने लगे भारत सरकार ने F.I.R. दर्ज कर ली पुलिस जाँच कर रही है पर इस जाँच की इंतजार किये बगैर देश भर में ऐसे जनूस निकाले गए जिसमें हिंसा की गई और जिसमें मंच पर खड़े होके किसी कठमुले ने कहा नभी की ओर आँख उठाओगे आँख फोड़ देंगे जवान काटो जवान चलाओगे जवान काट देंगे गरदन उठाओगे तो शरीर से जुदा कर देंगे मैं आज की रैली में आत्मविश्वास से घोषना करता हूँ दसों दिशाओं को सुना कर घोषना करता हूँ सब अरब देशों को कह कर घोषना करता हूँ ये 2021 का भारत है ये संविधान से चलने वाला भारत है सुन लो भारत में शरीया का कानून नहीं चलेगा चौदा सो साल पुराना कानून जिसमें चोरी पर हाथ काटने का धंड होता है पत्थर मार के हत्या करने का धंड होता है ये नहीं चलेगा जिहाद नहीं चलेगा और जिनों ने भी ये धंकियां दिये उन सब का इस्थान उस जेल में होगा जहां कैदियों को चक्की पीसनी पड़ती है कोट जाच कर रही है कोट जाच करके फैसला देगी कोई भीड फैसला नहीं कर सकती की कौण दोशी है कोई भीड दंड नहीं दे सकती मैंने नुपुर का वयान सुनाए मैंने पांच-छे बार सुनाए नुपुर ने हजरत मौम्मद साब के जीवन की दो घटनाओं का जिकर किया है वो घटनाए घटी थी इस पर विवाद नहीं है नुपुर ने तो कोई टिपणी भी नहीं की कोट को फैसला करना पड़ेगा कि भारत में हमारी अभिवेक्ति की जो आजादी है उसकी सीमा क्या है वो हमारे धर्म का अध्यन करते है वो हमारे राम जी के बारे में आपत्ती उठाते है हम तो बढ़क कर गड़ा काटने नहीं जाते क्या हमें इसलाम धर्म और नभी के जीवन को अध्यन करने का अधिकार है की नहीं है उस अध्यन करने में अगर हमारे मन में कुछ सवाल उठे तो उन सवालों को पूछने का अधिकार है की नहीं है और अगर उन सवालों का जवाब सुनने के बाद हमारी संतुष्टी नहीं हो तो क्या हम ये कह सकते हैं कि 1400 साल पुरानी गटनाई इतिहास जीवन वृत्त ये वर्तमान युग से मेल नहीं खाता सुप्रीम कोट को ये कोट को तै करना है नुपुर ने कोई सीमा रेखा लांगी की नहीं ये सुप्रीम कोट ये कोट ने तै करना है और जब तक मैजिस्टेट की कोट उसको दोशी करार नहीं देती तब तक नुपुर को निर्दोश माना जाएगा नुपूर पर देश भर में बहुत सारी चगा F.I.R हो गई, बंगाल में भी हुई, वहाँ की पुलिस बुला रही है, बंबै में जब पुरानी शिव सेना का राज़त हुआ तो वहां भी हुई, वहां की पुलिस बुला रही है, नुबुर सुप्रीम कोर्ट गई और इसलिए गई कि अभी थोड़े समय पहले अरणब गोस्वामी का मुकदमा हुआ था अरणब गोस्वामी सुप्रीम कोर्ट गई थे उन्हों ने कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कहा एक मामले में एक F.I.R होती है बाकी नहीं चल सकती एक ही जगह जहां चोगी और सारे देश में चल रही सब F.I.R को दिल्ली बुला लिया था नुबुर ने कोर्ट से कहा कि जो लोग मेरा ट्वीट कर रहे हैं उनकी अत्या हो रही है देश के बातावरंड में गर्मी है मेरा सिर काटके लाने वाले पर पुरुसकार की घोशना हो रही है तो नुबुर ने कहा मेरे मुकद में दिल्ली में कर दो मुझे निराशा हुई इस बात पर कि सुप्रीम कोर्ट ने ये काम नहीं किया सुप्रीम कोर्ट के दो जजें मैं एक जिम्मेवार वकील हूँ इसलिए मैं उन जजों की बैकग्राउंड में नहीं जाऊंगा पर उन्होंने जो टिपणियां की है वो और्डर में लिखी नहीं है उनके टिपणियों को सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं माना जा सकता और इसलिए मैं इतने लोगों के बीच में ये कहना चाहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी मर्यादा को भंग करके लक्षमन रेखा लांगी उनको ये फैसला नहीं करना था कि नुकुर दोशी है की नहीं ये फैसला मजिस्ट्रेट करेगा कारवाई पूरी करने के बाद करेगा गवाई सुनेगा बहस सुनेगा तब फैसला करेगा सुप्रीम कोर्ट को क्या अधिकार था कि वो टिपणी करते हैं और टिपणी की तो लिखी क्यों नहीं हम सुप्रीम कोर्ट का आधर करते हैं पर सुप्रीम कोट के जजों को इस बात की चिंता करनी होगी कि ये आदर बना रहे हमको राजिस्थान के बारे में चिंता है वहाँ विश्व हिंदू परिशत बजरंग दल के लोगों की इन दिनों में हत्या हुई है राम नौमी का जलूस निकालने के लिए वर्ष प्रदिपदा का जलूस निकालने से भी उनको रोका गया है अनुमती थी तो कहा कि डीजे नहीं आएगा डीजे के लिए कहा तो उन्होंने का अच्छा एक आएगा जादा नहीं आएंगे बहुत गुस्सा है इस बारे में जिस समय जोधपुर जो मुख्यमंत्री का खेत्र है वहाँ दस थाना खेत्रों में कर्फियू था मुख्यमंत्री ने कहा कि सब ठीक चल रहा है पर उदेपुर की घटना पुलिस के पाफ सूचना थी लिखित में सूचना थी क्रेडिबल सूचना थी कि कनया के जीवन संकत में है पाँच दिन दुकान बंद रही थी लगातार धमकिया मिल रही थी पुलिस को मालुम था उसको कोई सुरक्षा नहीं दी गई और इसलिए दो आतंकबादी, जिहादी दिन धाडे गए दुकान से गसीटा 26 चाकू के वार किये और उसके हत्या हो गए हम राजिस्तान सरकार को भी लापरवाई मानते और मैं इस सभा में मांग करता हूँ कि अमरावती में भी उदेपुर में भी जो हत्यारे हैं जल्दी जाच पूरी करो एक हफ़ते में रिपोर्ट फाइल करो फास्ट ट्रेक पूर्ट में मुकदमा चलाओ भारत की ये जनता इस बात का आवान करती है इस बात की मांग करती है कि अब से छै महीने के अंदर जेल की काल पूर्ठरी के बहार गले पर काला थैला बांद करके इनको फासी होना चाहिए विश्वा हिंदु परिशक ने प्रत्यक राज्य के लिए हेल्प लाइन जारी कर दिये किसी को धमकी मिलती है घर बैठने की बात नहीं है डरने की बात भी नहीं है बजरंग दल के लोगों को फोन करना वो चौड़े सीने के साथ में साथ आकर खड़े होंगे आपके साथ ठाने जाएंगे आपकी रिपोर्ट लिखाएंगे उसकी जाच करने का दबाब बनाएंगे और सुन्रिश्चित करेंगे कि उस वेक्ति को सुरक्षा मिले और धमकी देने वाले को दंड़ मिले हम ये भी गोशना करना चाहते हैं कि कानून हमको आपकर रिख्षा का अधिकार देता है और इसलिए सुनो अगर आज के बाद किसी मस्जित से या कहीं से भी निकल कर पत्थर बाजी की कोशिश की आग जनी की कोशिश की मार पीट की चैश्टा की तो आत्मरक्षा के कानूनी अधिकार का उप्योग हिंदु समाज मिल कर करेगा बादन शिकायत मत करना हमारे बजरंग बलके हमारे बजरंग दल के लोगों का एक नारा है वो कहते हैं बजरंग दल के चीते हैं अपने दम पर जीते हैं ये बजरंग दल समाज की रक्षा पंक्ति बनकर खड़ा रहेगा और भारत अपने रास्ते पर चलेगा शांती से चलेगा कानून और वेवस्था से चलेगा ये आज की हमारी संकल्प यात्रा है मित्रो हम सबको संकल्प लेना है और वो संकल्प मुठी बांद के लिया जाता है हाथ उठा कर लिया जाता है मैं आप सबसे निवेधन करूँगा मैं मंच के लोगों से भी निवेधन करूँगा हाथ नहीं दिखाना है आजकल हाथ दिखाने से बड़ी गलत फेहमी होती है मुठी बांद रिए एक बार खड़े हो ये मुठी बांद रिए और मेरे पीछे अपना संकल्प दोराईए हम भारत के लोग परंपिता परमेश्वर और अपने पूर्वजों का स्मरण कर ये संकल्प करते हैं कि अपने भारत देश की अखंडता एकता और भाईचारे की सदैव रक्षा करेंगे विश्वको परिवार मानने वाली अपनी पुन्य संस्क्रिती का प्रसार करेंगे भारत की अखंडता और भाईचारे के मार्ग में आने वाली बाधाओं जिहाद आतंकबाद और अन्य विभेतकारी प्रयत्नों को परास्त कर भारत के संविधान के अंतरगत सुखी संपन विकसित और विश्वगुरु भारत बनाएंगे भारत माता की वंदे माता मित्रो हमारे संकल्प में एक सहायक शक्ती है हमसे बड़ी शक्ती है और वो शक्ती है हनुमान जी की हनुमान चालीसा पड़े वगएर तो जाना नहीं है वो जो आयोध्या में तो वो जो आयोध्या में पांच फुट चौड़ी पत्थर की दिवारों का धांचा था हमारे पास तो बम भी नहीं था कुदाल और हतोड़ा भी नहीं था वो तो हनुमान जी ने बल दिया और तूट गया उस हनुमान जी के बल के लिए सुरेंद्र जी की सूचना के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे इस पाठ को किये बगेर अपना स्थान नहीं छोड़ना है भारत माता की